इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Coldmine Tablet का इस्तेमाल सामान्य जुकाम के लक्षण के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक में जकड़न से टेम्पररी राहत देता है। यह नाक और पानी की आंखों जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाने में भी मदद करता है। Coldmine Tablet को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। पेट की परेशानी से बचने के लिए इसे खाने के साथ लेना बेहतर है। Dose आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें, क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है। इसके सबसे आम साइड इफ़ेक्ट मिचली आना, उल्टी, सिर दर्द, बेचैनी और अनिद्रा हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इससे चक्कर आने तथा नींद आने जैसी समस्याएं भी हो सकती है, इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है, तब तक ड्राइविंग तथा मानसिक एकाग्रता की आवश्यकता वाली कोई भी गतिविधि न करें। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें, क्योंकि इससे और अधिक चक्कर आ सकते हैं। इसे लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए ताकि वो आपको एक उचित Dose दे सके। अगर आप गर्भवती है, गर्भवती होने की योजना बना रही है या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।